नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं आपके लिए Stock Market से डेली अपडेट्स लाता हूँ, सो प्लीज़ सब्सक्राइब इस चैनल। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको।
पिछले कुछ टाइम से अगर पैनी शेयर को आपने ट्रैक किया होगा तो आपने कई पैनी शेयर को ऐसे देखा होगा जो कि एक महीने में 100 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिखा चुके हैं। यानी कि अगर उन शेयर्स में अगर आपने Invest किया होता तो मेरे ख्याल से आपको काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलता करंट टाइम में। लेकिन अभी भी ऐसे बहुत से stocks हैं जो कि अभी चलना स्टार्ट किए हैं, यानी कि अभी भी उनके अंदर ग्रोथ आना स्टार्ट हुआ है। तो अगर उन शेयर्स को आप कंसिडर करते हैं तो काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा बनाया जा सकता है। तो ऐसे ही एक stock की मैं बात करने जा रहा। अगर आप देखेंगे इसका जो कि पिछले तीन साल से यह कंपनी लगातार लॉस में चल रहा था, लेकिन 2021 में कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया है। कंपनी का अगर वहीं रेवेन्यू की बात करें तो आपको देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू भी कुछ खास नहीं चल रहा था। हालाँकि 2021 में भी इसका रेवेन्यू काफ़ी कम होता हुआ दिखा है, लेकिन कंपनी ने प्रॉफिट बनाया है 2021 में। अगर बात करें 2018 की तो आप देखेंगे 2018 में कंपनी को 36 करोड़ का लॉस हो रहा था, जो कि 2019 में वो लॉस थोड़ा सा कम होकर 23 करोड़ का हो चुका था। फिर 2020 में वो लॉस बढ़कर 44 करोड़ का हो चुका था, लेकिन अब 2021 में कंपनी ने 14.70 करोड़ का प्रॉफिट बनाया है। इसका मतलब कि अब इस कंपनी में तेजी देखने को मिल सकता है। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या होता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के तेजी की बात करें तो आप देखेंगे मई 31 मई 2021 से यह शेयर काफ़ी तेजी के साथ ग्रो दिखाना स्टार्ट किया है, यानी कि अभी भी यह कंपनी बहुत ऊपर नहीं भाग चुका है। तो अगर करंट लेवल पे भी इस शेयर को बाई करते हैं तो काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा बनाया जा सकता है। पिछले पाँच साल से यह कंपनी एक लेवल के नीचे ही काम कर रहा था, यानी कि जिन लोगों ने सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से इसमें एसआईपी किया होगा उनकी जो प्राइस एक्चुअल प्राइस होती है वो आपको काफ़ी ज़्यादा नीचे देखने को मिलता था। लेकिन अब ये शेयर उसको क्रॉस करके उसके ऊपर निकल चुका है, जो कि 31 मई 2021 को इस कंपनी ने उस लेवल को क्रॉस करके उसके ऊपर एंटर कर लिया है। अगर वहीं बात करें इस कंपनी के लिए दो से तीन महीने में यह कंपनी ग्रोथ दिखाना स्टार्ट किया हुआ है। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और क्या डिटेल बनता है। दोस्तों मैं बात कर रहा jct limited कंपनी के बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आप देखेंगे कंपनी जो कि काम करती है क्लोथ बिजनेस से बिलोंग करती है। अगर क्लोथ के साथ साथ यह कंपनी नायलॉन फिलामेंट यार्न किसकी भी मैन्युफैक्चरिंग करती है। अगर इसके बात करें कि कहाँ पे ये कंपनी स्थित है तो आप देखेंगे पंजाब में ये कंपनी इनका जो कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो पंजाब से बिलोंग करता है। अगर वहीं इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो दो सौ उनहत्तर करोड़ का इनका मार्केट कैप बनता है। जबकि अगर बात करते हैं इसके फेस वैल्यू की तो आप देखेंगे दो रुपये पचास पैसे का इस कंपनी का फेस वैल्यू है, जबकि बुक वैल्यू है तीन रुपये बानवे पैसे का। जबकि अगर पी की बात करते हैं तो अठारह दशमलव तीन का पी देखने को मिलेगा इस कंपनी का। इंडस्ट्री जो पी है वो है छब्बीस दशमलव सात का, यानी कि यह कंपनी अपने इंडस्ट्री पी से भी नीचे मिल रहा है। ये भी एक प्लस पॉइंट हो जाएगा इस कंपनी के लिए। डेप्ट की बात करते हैं तो 160 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेप्ट है, जबकि कैश की बात करते हैं तो बत्तीस दशमलव एक करोड़ का कंपनी के पास कैश पड़ा हुआ है। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों अगर आप इसमें डिटेल देखेंगे तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे इसमें जो डी आई आईज हैं वो अपनी होल्डिंग लगातार बढ़ाते हुए आपको दिख जाएंगे। यानी कि हालांकि इससे पहले उनकी होल्डिंग और ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन 22% की होल्डिंग लेकर डी आई आईज बैठे पड़े हैं, जो कि काफ़ी बड़ी होल्डिंग है। अगर वहीं प्रमोटर्स की बात करते हैं तो आप देखेंगे 27% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है और एफ I eyes की बात करते हैं तो 6% की होल्डिंग जो कि एफ I eyes के पास पड़ा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि डी I eyes और एफ I eyes दोनों including है और अच्छी खासी होल्डिंग लेकर बैठे पड़े हैं। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल। अगर इस कंपनी के रिटर्न की बात करें तो आप देखेंगे पिछले एक महीने में सिर्फ 25% का आपको रिटर्न देखने को मिलेगा इस कंपनी में, जबकि अगर तीन महीने की बात करें तो 200% से ज़्यादा का रिटर्न देखने को मिल जाएगा। छः महीने में आप देखेंगे दो सौ सत्तासी परसेंट और एक साल में एक सौ तेईस परसेंट का रिटर्न, एक दो साल की बात करते हैं तो एक सौ अट्ठानवे परसेंट का रिटर्न। यानी कि पिछले दो साल से यह कंपनी काफ़ी तेज़ी के साथ ग्रो करने की कोशिश कर रहा है और काफ़ी तेज़ी के साथ ग्रो कर भी रहा है। तो ऐसे में इस कंपनी का आगे का डिटेल क्या होगा अगर उसकी बात करें तो आप देख लेते हैं इस कंपनी का चार्ट क्या कहता है। ऑल टाइम चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे जब मार्केट पूरा क्रैश हुआ था, यानी 2020 की बात करें तो इस कंपनी ने अपना लो बना था चौहत्तर पैसे का। उसके बाद से यह कंपनी भागना स्टार्ट किया और यह कंपनी अब तीन रुपए के ऊपर निकल चुका है। तो ऐसे में इसका अगला टारगेट क्या होगा, क्योंकि अभी हाल ही में इसमें एक करेक्शन भी आ चुका है, तो जाहिर सी बात है यह कंपनी अब उस लेवल को क्रॉस करके उसके ऊपर निकल चुका है, तो इसमें एक बड़ा ब्रेकआउट आपको आता हुआ दिखेगा। तो इसके अगर अगले टारगेट की मैं बात करूं तो इसको जो अगला टारगेट होगा वो पाँच रुपए का टारगेट आपको देखने को मिलेगा। जब इसने अपना हाई बनाया था यानी कि इस पॉइंट पे, तो आप देखेंगे जब इसका R S I ninety four ninety five के आसपास पहुंच चुका था, उसके बाद इस कंपनी में गिरावट देखने को मिला था, यानी करेक्शन आया था। उसके बाद ये पचास के आर एस I के पास गया, वहां पे जाकर सपोर्ट लिया, वहां से भागने की कोशिश किया अगेन। तो इसके बाद यानी कि अगला जो इसका टारगेट होगा वो पाँच रुपए का आपको बनता हुआ दिख जाएगा। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए इंटर किया है तो जाहिर सी बात है फिर से आपका जब आर एस I ninety two से नाइन्टी फाइव के बीच में पहुंचे तो आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं अगेन। लेकिन उसके बाद जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर में इंटर किए हैं वो आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि 95 के पास जब ये पहुंचेगा तो एक छोटा सा करेक्शन फिर से देखने को मिलेगा, उसके बाद यह कंपनी फिर से ऊपर जाने की कोशिश करेगा। इसीलिए अगर आपने शॉर्ट टर्म में इस शेयर में इंटर किया है तो आप अपना निकलने का प्लान जरूर बना के चले, यानी कि आपका जो टारगेट है उसको जरूर लेकर चले, और वो टारगेट हो सकता है 92 से लेकर 95 के आरएसआई के बीच में, तो उस बीच में आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं और इस हिसाब से आगे की भी अपनी रणनीति अपना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.